मेरी धड़कनों में धड़कता रहे तू, मेरे देश तुझको नमन है मेरा। जीऊं तो जुबां पर तेरा नाम हो, मरूं तो तिरंगा कफन हो मेरा। ऐसी ही सोच रखने वाली धरती मेवाड़ की धरती। दोस्तों, मेवाड़ में यूँ तो अनेक सपूत हुए जिन्होंने अपनी इस मिट्टी के लिए जान को कुर्बान कर दिया और किसी की गुलामी कभी स्वीकार नहीं की। बप्पा रावल से लेके महाराणा प्रताप, संग्राम सिंह, अनेक नाम हैं। और इस मिट्टी में जन्मा है एक चेतक, जो कि स्वामी भक्ति के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है। एक पशु होते हुए भी अपनी मिट्टी के लिए, अपनी स्वामी के लिए उसने जान दे दी थी। और ये चेतक की समाधि स्थल मेवाड़ की धरती पर यहीं पर आप देख रहे हैं। दुनिया में अगर किसी जानवर की समाधि आपको मिलेगी तो वो सिर्फ चेतक है। तो देश के लिए न सिर्फ इंसान, अगर पशु कोई भी जान देता है तो उसको भी हम कितना याद करते हैं। ऐसी मिट्टी है मेवाड़ की, चित्तौड़ की धरती। महाराणा प्रताप इस मिट्टी में पूरे जीवन संघर्ष करते रहे, लेकिन उन्होंने कभी अपनी स्वाधीनता से संग्राम, स्वाधीनता संग्राम से समझौता नहीं किया। चाहे घास की रोटियाँ खाई हों, चाहे भूख में रहे हों, चाहे जंगल में तड़पते रहे हों, राजपाट छोड़कर कठोर जमीन पर भी सोए महाराणा प्रताप, लेकिन कभी झुके नहीं। चाहते तो मखमली गद्दे, पलंग, सारी सुख सुविधाएँ भोग सकते थे, लेकिन अपनी इस मिट्टी के लिए उन्होंने कठिन जीवन स्वीकार किया। और न सिर्फ महाराणा प्रताप की धरती को महाराणा प्रताप के लिए याद किया जाता है, बल्कि याद किया जाता है उनके स्वामी भक्त घोड़े चेतक के लिए। आपको पता होगा कि चेतक ने हल्दी घाटी युद्ध के दौरान महाराणा प्रताप की जान बचाई थी और जो नाला था, कहते हैं कि उसको जब महाराणा प्रताप अगर उसको पार नहीं कर पाते तो दुश्मन उनके पीछे था और चेतक ने पूरी ताकत लगा दी, नाला तो पार हो गया, लेकिन चेतक अंतिम सांस वहीं पर ली क्योंकि उसके आगे वो न बढ़ सका। अपने स्वामी की जान बचाने के बाद में चेतक ने दम तोड़ दिया था, लेकिन स्वामी ने आगे चलकर इस मिट्टी के लिए संघर्ष को तेज कर दिया था।